फ्रेंड्स, LinkedIn में जब हम Paid Job Post करते हैं, Paid Job Post करने के बाद उसमें Invoice या बिल भी जनरेट होता है। हम में से बहुत सारे लोग उस बिल को यूज करना चाहते हैं अकाउंटिंग पर्पज के लिए, लेकिन यहाँ पे एक बहुत ही बड़ा प्रॉब्लम होता है, लोग अपने जीएसटी डिटेल या फिर बिलिंग डिटेल्स ऐड ही नहीं कर पाते हैं। उनका समझ नहीं आता है कि LinkedIn का जो पेड Invoice है, यानी जॉब पोस्ट हम करते हैं उसका जो पेड Invoice है उसमें जीएसटी इंफॉर्मेशन या बिलिंग डिटेल कैसे ऐड करें। आज के इस स्पेसिफिक वीडियो में मैं आपको स्टेप बाय स्टेप गाइड करूंगा। आपका Paid Job Post का जो Invoice है उस Invoice में अपना बिलिंग डिटेल जैसे कि एड्रेस या फिर आपका जीएसटी नंबर, पैन नंबर, ये सारे डिटेल कैसे ऐड करें। हाय फ्रेंड्स, मैं हूं बंसीधर, RND Digital में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। फ्रेंड्स, अगर आप हमारे चैनल पे न्यू है और पहले बार हमारे वीडियो देख रहे हैं, आपको मोस्ट वेलकम है। आप सभी लोगों को रिक्वेस्ट करूंगा आपको इस वीडियो के एंड तक बने रहना है, क्योंकि जीएसटी इंफॉर्मेशन आपको आपके बिल पे ऐड करना बहुत ज़्यादा जरूरी है। उसके बगैर आपका बिल कोई काम का नहीं है। वो जीएसटी इंफॉर्मेशन जैसे कि आपका billing name, billing address, GST number, PAN number, ये आप ऐड करेंगे तभी जाके वो आपका प्रॉपर Invoice होगा और एक्चुअल में उसको फिर आप आपकी जो अकाउंटिंग पर्पज है उसके लिए आप यूज कर पाएंगे। सो ये वीडियो इंपॉर्टेंट है, तभी जाके आप सीख पाएंगे अगर आप एंड तक बने रहेंगे। चलिए फ्रेंड्स, मैं आपको कंप्यूटर स्क्रीन पे प्रैक्टिकल करके बताऊंगा। एंड में अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कमेंट शेयर जरूर करना। अगर आपको इस वीडियो से कुछ वैल्यू मिला होगा आप सब्सक्राइब भी प्लीज़ करना। चलिए शुरू करते हैं। सो फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं मैं ऑलरेडी कंप्यूटर स्क्रीन पे हूँ। सबसे पहले आपको एक बिल मैं दिखाना चाहता हूँ जो LinkedIn का ही है, मतलब हम Paid Job Post किए थे उसका बिल है, वो मैं आपको दिखाना चाहता हूँ। ये मेरे स्क्रीन में आप देख सकते हैं। अब ये बिल जो है यहाँ पे LinkedIn के पूरे डिटेल्स है। देखिए LinkedIn के जो बिलिंग, अ, डिटेल्स है, जैसे कि उसका एड्रेस है, उसका जीएसटी नंबर है, वो सारे हैं। और यहाँ पे ये देखिए कि हमने कौन से पोजीशन के लिए हमने पोस्ट किए थे। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि रिसिप्ट नंबर, Invoice नंबर, ये सारे डिटेल्स यहाँ पे है। और यहाँ पे आप नीचे देख सकते हैं जीएसटी नंबर, अ, परसेंटेज भी है और कितना अमाउंट जीएसटी में डिडक्ट किया है ये भी है। लेकिन तकलीफ ये है कि इसको आप यूज ही नहीं कर सकते क्योंकि यहाँ पे बिलिंग डिटेल मिसिंग है। यहाँ पे देखिए प्लस ऐड बिलिंग डिटेल्स यहाँ पे है, यानी अगर आप बिलिंग डिटेल्स आपका होगा तो यहाँ पे दिखाई देगा, यहाँ पे बिलिंग डिटेल्स है ही नहीं। अभी यहाँ तक कैसे आना है, मतलब ये बिलिंग डिटेल्स यहाँ पे आप ऐड कर सकते हो, तो यहाँ तक कैसे आना है। यहाँ तक आने के लिए आपको आपका जो LinkedIn का अकाउंट है उस LinkedIn पे अकाउंट पे आपको आना होगा। देखिए एक LinkedIn अकाउंट पे मैं हूँ। सो अभी इस LinkedIn अकाउंट पे आपको यहाँ पे देखिए जॉब्स लिखा हुआ है टॉप पे, आपको ये जॉब्स पे आपको करना होगा क्लिक। जैसे ही आप ये जॉब्स पे क्लिक करेंगे आप देख सकते हैं लेफ्ट साइड पे नीचे सबसे मैनेज जॉब पोस्ट लिखा हुआ है। सो आपको मैनेज जॉब पोस्ट पे आपको करना होगा क्लिक। जैसे ही आप मैनेज जॉब पोस्ट पे आप क्लिक करेंगे एक न्यू पेज पे आ जाएंगे। यहाँ पे देखिए राइट हैंड साइड पे परचेज हिस्ट्री आपको लिखा हुआ दिखाई दे रहा होगा। इस परचेज हिस्ट्री पे आपको क्लिक करना होगा। जैसे ही परचेज हिस्ट्री पे क्लिक करोगे न्यू पेज पे आप आ गए। यहाँ पे आप देखिए यहाँ पे एक छोटा सा बॉक्स दिखाई दे रहा है। यहाँ पे ऑटोमेटिक ये लास्ट थ्री मंथ्स का पिक किया है। यहाँ पे अगर हम क्लिक करेंगे यहाँ पे कस्टम डेट भी कर सकते हैं, आपको कौन सा डेट का चाहिए यहाँ पे आप इस टाइप के कस्टम भी कर सकते हैं। अभी रैंडमली एक बिल का एग्जाम्पल लेते हैं। यहाँ पे देखिए जॉब व्यू जो लिखा हुआ है ना, एग्जाम्पल ये एक बिल दिखाई दे रहा है, ये two thousand seven hundred seven rupees का एक बिल है। अभी ये जॉब व्यू पे जैसे ही क्लिक करेंगे, ये जॉब व्यू पे जैसे ही क्लिक करेंगे आपको आपका बिल यहाँ दिखाई देने लगेंगे। यहाँ पे देखिए बिल दिखाई देने लगे हैं, लेकिन यहाँ पे आपका जीएसटी डिटेल है ही नहीं। सो जीएसटी डिटेल आपको सबसे पहले आपको लिख लेना है स्टिकी नोट में या नोटपैड पे। एक एग्जांपल लेता हूँ। यहाँ पे देखिए मेरे नोटपैड पे मैंने जीएसटी डिटेल लिखा हुआ है, जहाँ पे मेरे कंपनी के नेम, कंपनी के legal address, GST number, PAN number, ये सारे डिटेल्स लिखा हुआ है। इसको मैं कर लेता हूँ कॉपी। सो इसको मैं कॉपी कर लिया। कॉपी करके हमें इधर आ जाना है। ये जो मैंने आपको यहाँ दिखाया ये आपको पहले से ही लिख लेना है और ये मैं आपको पहले से लिख के इसके लिए रखा ताकि वीडियो लंबा ना हो। सो यहाँ पे आपको कॉपी करके ये देखिए Add Billing Information लिखा हुआ है, Add Billing Details लिखा हुआ है। सिंपल आपको यहाँ पे क्लिक ही कर देना है। क्लिक करके यहाँ पे आप देख सकते हैं बिलिंग डिटेल्स जो लिखा हुआ है, यहाँ पे आप डायरेक्ट टाइप भी कर सकते हैं या सीधा कॉपी पेस्ट भी कर सकते हैं। ध्यान रहे 600 कैरेक्टर से ज़्यादा ये नहीं लेगा। अब यहाँ पे मैंने जो कॉपी किया था कर देता हूँ पेस्ट। पेस्ट करने के बाद यहाँ पे आपको सेव पे क्लिक करना है और अगर आपको कुछ गलती हो गया यहाँ पे आप डायरेक्ट एडिट भी कर सकते हैं। तो इसको मैं सेव पे क्लिक करता हूँ। जैसे ही मैं सेव पे क्लिक करूँगा तो ये जो बिलिंग डिटेल्स है ये यहाँ पे अपडेट हो जाएंगे। ये बिलिंग डिटेल्स यहाँ पे अपडेट हो जाएंगे। अभी मैं आपको एक और चीज़ दिखाना चाहता हूँ। आपको इस टाइप के जो है आपका बिलिंग डिटेल्स जो है अपडेट करना है। अभी आपको मैं ये दिखाना चाहता हूँ। यहाँ पे देखिए मेरे बिलिंग डिटेल्स पहले से ऐड हुआ है। अगर आप, आपको देखना है कि कैसे दिखता है, ये देखिए ये बिलिंग डिटेल्स ऐड हुआ है। अभी मैं जो आपको दिखा रहा था ये RND Digital, मेरे बिलिंग एड्रेस और मेरे जीएसटी नंबर, पैन नंबर ये ऐड हुआ है। और यहाँ पे एक चीज़ ध्यान रहे, बाई चांस मान लीजिए कि आपका पहले से ऐड हुआ है लेकिन वो इन्फॉर्मेशन राइट नहीं है, आ, उसमें आप कुछ एडिट करना चाहते हैं, यहाँ पे एडिट जो है आपको इस एडिट पे क्लिक करना होगा। जैसे ही आप एडिट पे क्लिक करेंगे यहाँ पे आप जो भी एडिट करना चाहेंगे एडिट करके इसको सेव कर सकते हैं। हालांकि ये मुझे यहाँ पे एडिट नहीं करना है, आपके लिए मैं ये दिखा रहा था। तो इस तरीके से फ्रेंड्स आपको आपके जीएसटी इंफॉर्मेशन, आपके बिलिंग इंफॉर्मेशन आपको आपका LinkedIn बिल में आपको ऐड करना है। यहाँ खास एक चीज़ ध्यान रहे, आपका लीगल नेम जो है वो लीगल नेम ही आपका रखना है। कभी-कभी ब्रांड नेम और लीगल नेम डिफरेंट होता है, तो आपके जीएसटी में जो आपके लीगल नेम है उसमें जो एड्रेस है उसी एड्रेस और आपका जीएसटी नंबर, पैन नंबर आपको सही तरीके में डालना है। यहाँ पे रॉन्ग तरीके में नहीं डालना है। रॉन्ग तरीके में डालेंगे तो इसका आप यूज ही नहीं कर पाएंगे आपके बिलिंग या जीएसटी पर्पज के लिए, अकाउंटिंग पर्पज के लिए। सो फ्रेंड्स, उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है प्लीज़ लाइक कमेंट शेयर जरूर करना। आप अगर अभी तक हमारे वीडियो देख रहे हैं, मैं उम्मीद करूंगा आपको इसमें कुछ वैल्यू मिला है। हमारे चैनल को आपने अगर सब्सक्राइब नहीं किए हैं, मेरा रिक्वेस्ट है प्लीज़ सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि इस टाइप के इंपॉर्टेंट वीडियो मैं हमेशा आपके लिए लाता रहता हूं। चलिए फ्रेंड्स, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you so much friends, thank you for watching, have a good day friends.